हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए भौगोलिक चिंतन के इतिहास में एक और नई वीडियो ला रहा हूँ। एक नया स्कूल शुरू करने जा रहा हूँ, फ्रांसीसी भौगोलिक चिंतन। आज एक नया स्कूल स्टार्ट हो रहा है, फ्रांसीसी भौगोलिक चिंतन, नई संप्रदाय, फ्रांस का भूगोल। और इसमें सबसे पहले ज्योग्राफर हैं विडाल-डी-ला-ब्लांश। आज मैं आपको बताऊंगा कि विडाल-डी-ला-ब्लांश का भूगोल में क्या-क्या योगदान था। तो आइए शुरू करते हैं विडाल-डी-ला-ब्लांश। भूगोल का फ्रांसीसी संप्रदाय, कैसा? भूगोल का फ्रांसीसी संप्रदाय। तो आइए देखते हैं कि सबसे पहला कौन सा ज्योग्राफर था भूगोली सम, फ्रांसीसी संप्रदाय का। तो सबसे पहले थे Philippe Buache. Philippe Buache was the first French scholar. देखिए लिखा है Philippe Buache was the first French scholar. जो फिलिप बुआच थे वो फ्रांसीसी संप्रदाय के पहले स्कॉलर थे और सत्रह सौ बावन में इनका तिथि जो है। आगे बढ़ते हैं, तो आइए देखते हैं पाल विडाल-डी-ला-ब्लांश 1848 से 1918। तो ये आप समझ ही रहे होंगे कि इनका जो बॉर्न है, इनका जो जन्म है, पाल विडाल-डी-ला-ब्लांश का जो जन्म है वो कब हुआ है? 1848 में हुआ है। और इनकी जो मृत्यु हुई है वो 1918 में हुई है। और इनका पूरा नाम क्या है? Paul Vidal de la Blache, Paul Vidal de la Blache. तो आइए पढ़ते हैं इनके बहुत सारे, बहुत ही फेमस इन्होंने योगदान है, बहुत ही इन्होंने बहुत फेमस कार्य करे हैं, GEOGRAPHY को बहुत कुछ इनकी देन है। तो आइए आज हम देखेंगे इनके क्या-क्या इन्होंने दिया है GEOGRAPHY को, और बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स इनकी पढ़ेंगे, उनको याद भी रखेंगे। और वीडियो को स्किप मत करिएगा, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक भी करें। चलिए शुरू करते हैं। ब्लांश चिर प्रतिष्ठित भाषाओं का विद्वान था। देखिए सबसे पहली चीज़ है, ब्लांश जो थे वो प्रतिष्ठित, चिर प्रतिष्ठित भाषाओं के विद्वान थे। कहने का मतलब ये है कि इनको बहुत सारी भाषाओं का ज्ञान था। ये बहुत अच्छे लिटरेचर थे, इनको बहुत सारी भाषाओं का ज्ञान था। पहला एस्पेक्ट ये है। अब इसका दूसरा एस्पेक्ट देखते हैं। ब्लांश को मानव भूगोल के जन्मदाता के रूप में भी माना जाता है। आप लोग मत कंफ्यूज होना, मानव भूगोल के जन्मदाता रेटजेल हैं, लेकिन जो फ्रांसीसी थे वो इनको मानव भूगोल के जन्मदाता मानते थे। तो इसीलिए कहा भी जाता है कि ब्लांश मानव भूगोल के जन्मदाता है। फ्रांसीसी भूगोल में फ्रांसीसी भूगोलवेत्ता ये माना करते थे कि ब्लांश मानव भूगोल जन्मदाता है, लेकिन जो असलियत में है वो रेटजेल है, लेकिन इनको भी भूगोल के जन्मदाता के रूप में माना जाता है, मानव भूगोल के जन्मदाता के रूप में माना जाता है। ठीक है, थर्ड एस्पेक्ट देखते हैं इनका। ब्लांच 1872 से 1877 तक नांसी विश्वविद्यालय में भूगोल का अध्यापन कार्य किया करते थे। अठारह से अठारह तक नांसी विश्वविद्यालय में भूगोल का अध्यापन कार्य किया करते थे। ब्लांच ने एनल्स डी जोग्राफिया नामक पत्रिका की स्थापना करी। इन्होंने किस, ये प्रश्न पूछा जाता है कि ब्लांच ने किस पत्रिका की स्थापना की थी? पत्रिका, ये कोई पुस्तक नहीं है, इनकी पत्रिका थी। तो कौन सी पत्रिका थी? एनल्स डी जोग्राफिया। इन्होंने एनल्स डी जोग्राफिया नामक पत्रिका की स्थापना की थी। इन्होंने 1894, 1894 में atlas journal Vidal La Blanche, atlas journal Vidal La Blanche प्रकाशित करी। ये भी इनकी एक पत्रिका ही है, एटलस जर्नल विडाल-ला-ब्लांश प्रकाशित की थी। <clears throat> आगे बढ़ते हैं। इन्होंने बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक संकल्पना दी थी, उसका नाम है पेज। इन्होंने पेज की संकल्पना, पेज कॉन्सेप्ट ब्लांच का ही है। ब्लांच ने पेज का कॉन्सेप्ट दिया था, पेज के कॉन्सेप्ट को विकास किया था ब्लांच ने। पेज का मतलब क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। Small homogeneous areas, small homogeneous areas, छोटे एकरूप क्षेत्र। ठीक फ्रेंड्स, आइए आगे बढ़ते हैं। ब्लांच फ्रांस का पहला भूगोलवेत्ता था, क्योंकि उससे पहले इतिहासकार भूगोल पढ़ाते थे। ब्लांच, ब्लांच जो था वो फ्रांस का सबसे पहला भूगोलवेत्ता था। He is the first geographer in France. इससे पहले जो भी ज्योग्राफी पढ़ाया करते थे वो सब इतिहासकार होते थे, कोई भूगोलवेत्ता नहीं था। और फ्रांस ही पहला भूगोल, फ्रांस में ब्लांच ही पहला भूगोलवेत्ता था जो ज्योग्राफी पढ़ाता था। बाकी उससे पहले तो जितने भी थे वो सब इतिहासकार ही पढ़ाया करते थे। ब्लांच संभववाद के विचारक का जन्मदाता था। मैं एक, अब आपको एक चीज़ तो बता, बता देना चाहता हूँ, जो है लूसियन, लूसियन फ्रेबे जो हैं, एक्चुअल में वही है संभववाद के जन्मदाता, लेकिन ब्लांच को भी संभववाद का विचारक या जन्मदाता माना जाता है। यूजीसी नेट 2019 के दिसंबर में ये प्रश्न पूछा गया था, तो उसमें लूसियन फ्रेबे ऑप्शन में नहीं था, ब्लांच ऑप्शन में दिया गया था। इसीलिए अगर फ्रेबे ऑप्शन में नहीं है तो आप ब्लांच को टिक मारिएगा, क्योंकि ब्लांच ही सही है। ब्लांच संभववाद के विचारक जन्मदाता माना जाता है। ठीक है, ये याद रखिएगा। <clears throat> और मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि ये वातावरणीय निश्चयवाद का घोर विरोधी था। किसका था? वातावरणीय, वातावरणीय नियतिवाद, वातावरणीय नियतिवाद का एक घोर विरोधी था सब। और ये संभववाद को जो था वो संभववाद का समर्थक था, लेकिन वातावरणीय नियतिवाद का बहुत बड़ा विरोधी था, घोर विरोधी था ये। इसके आगे बढ़ते हैं। इन्होंने अपनी पुस्तक फ्रांस का भूगोल में अपनी पुस्तक फ्रांस का भूगोल में उन्होंने टैबलो अर्थात फ्रांस के पठार में भौतिक एवं मानव लक्षणों का वर्णन किया। इन्होंने किस पुस्तक में करा है? टैबलो फ्रांस का भूगोल इनकी पुस्तक है, उसमें इन्होंने टैबलो अर्थात फ्रांस के पठार में भौतिक एवं मानव लक्षणों का वर्णन किया था। टैबलो बोलते हैं फ्रांस के पठार को, इन्होंने अपनी बुक में ऐसा वर्णन करा है। आगे बढ़ते हैं। एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट अवधारणा थी पाल विडाल डे ला ब्लांच की, जन दवाई। जन दिवाय जो ये अवधारणा है बहुत ही इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये कई बार एग्जाम में आ भी चुकी है। जेनर डिवाई की अवधारणा को भी ब्लांच ने ही प्रतिपादित किया था। जेनर डिवाई का अर्थ क्या होता है? जेनर डिवाई का अर्थ होता है जीवन शैली, विशिष्ट जीवन शैली बोलते हैं इसको, जीवन शैली। जेनर डिवाई का अर्थ है जीवन शैली और इसकी अवधारणा का प्रतिपादन ब्लांच ने करा था। किसने करा था? ब्लांच ने करा था, ब्लांच महोदय ने करा था। जेनर डिवाई को <clears throat> सॉरी जेनर डिवाई को ब्लांच महोदय ने करा था। आइए आगे बढ़ते हैं। The principle of terrestrial unity, the principle of terrestrial unity, सार्वभौमिक एकता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया है? ब्लांच ने प्रतिपादित किया है। इसने ऐसी बहुत सारी अवधारणाएं और सिद्धांत दिए हैं, मत भूलिएगा इन सबको, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी तैयारी के लिए। The principle of terrestrial unity is very important concept, ये जो कि ब्लांच ने प्रतिपादित किया था। उसकी प्रथम पुस्तक state at national de Europe, जो ब्लांच है उनकी प्रथम पुस्तक कौन है? Estate at national de Europe, estate at national de Europe है, जो कब प्रकाशित हुई थी? 1889 में प्रकाशित हुई थी। इनकी जो पुस्तक वो 1889 में प्रकाशित हुई है। 1894 में यूरोप की मानचित्रावली प्रकाशित की इन्होंने अपनी 1889 में state at national de Europe प्रकाशित करी और 1894 में यूरोप की मानचित्रावली पुस्तक प्रकाशित करी है। आइए आगे बढ़ते हैं। इसकी इनकी एक और पुस्तक है Tableau de la Geographia de la France, Tableau de la Geographia de la France, ये देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है और ये है इन्होंने 1903 में प्रकाशित करी। कब करी है? 1903 में प्रकाशित करी है। ये एक साहित्य ग्रंथ है, ये एक साहित्यिक, ये जो पुस्तक है Tableau de la Geographia de la France, ये एक साहित्यिक ग्रंथ है। ये कैसा ग्रंथ है? एक साहित्य, इसमें साहित्य की छाप मिलती है, इसमें साहित्य की छाप मिलती है। मैं आपको बता देता हूँ, अब ब्लांच की जो चिर स्मरणीय कृति है, जो ब्लांच की चिर स्मरणीय कृति है, सबसे महत्वपूर्ण कृति है ब्लांच की जो चिर स्मरणीय कृति है वो है ह्यूमन ज्योग्राफी। इसने ह्यूमन ज्योग्राफी लिखी थी, ह्यूमन ज्योग्राफी इसकी बहुत ही फेमस पुस्तक है, लेकिन इसके मृत्यु के पश्चात ये छपी थी पुस्तक।
1921 ईस्वी में इस, ये प्रकाशित हुई है ह्यूमन GEOGRAPHY. और ब्लांच की ये चिरस्मरणीय पुस्तक है, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा फेमस बुक है, इसकी मृत्यु के बाद प्रकाशित हुई थी। तो आप इसको ज़रूर से ज़रूर लर्न करिए। और फ्रांस के भूगोल में, फ्रांस का जो भूगोल का जो विकास हुआ है उसका मुख्य श्रेय किसको मिलता है? ब्लांच को मिलता है। फ्रांस के भूगोल का जो विकास का श्रेय है वो फ्रांस के भूगोल का जो विकास करे वो ब्लांच को ही दिया जाता है। आप चीज़ें ये सब चीज़ें ध्यान रखिएगा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। मैं आपके लिए इसके आगे भी कंटिन्यू रखूँगा, मैं आपको पूरा थॉट पढ़ाऊँगा। आप पाल विडाल-डी-ला-ब्लांश के बाद मैं आपके लिए जीन ब्रूंच, मैं आपके लिए जीन ब्रूंच लाऊंगा। अब इसके बाद मैं आपको जीन ब्रूंच पढ़ाऊंगा। मैं एक एक करके आपको सारे फ्रांस के जितने भी भूगोलवेत्ता हैं मैं आपको उन सब के बारे में सब कुछ बताऊंगा कि, कि जिस किस किस भूगोलवेत्ता ने क्या क्या योगदान दिया है। तो thank you friends, like, subscribe and share my channel and be careful, stay in house, घर से बाहर मत निकलिए, ठीक है फ्रेंड्स।